आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे quarter two results for HDFC bank. क्या आपको यहाँ पर बाय करना चाहिए? अच्छे रिजल्ट आए हैं, ये तो एक संक्षिप्त में वर्णन हुआ, पर आगे की क्या रणनीति होगी, क्या टेक्निकल पैरामीटर बोल रहे हैं, क्या यहाँ पर खरीदना चाहिए कि थोड़ा रुकना चाहिए, पूरा विश्लेषण करके बताते हैं। तो जैसा आपको पता है, HDFC BANK एक की लार्जेस्ट प्राइवेट सेक्टर बैंक है, जिसने ऑनलाइन हेल्प करके काफी जनरेशन जेड को बहुत सुविधा दी है। ऑनलाइन आप अपना फिक्स्ड डिपॉजिट कर सकते हैं, काफी काम कर सकते हैं। तो अगर सीधे चलें रिजल्ट की तरफ को, तो इनकी income year on year basis पर 6% बढ़ गई है, 38,438 करोड़ की हो गई है। वहीं प्रॉफिट जो है 17% बढ़ा है, 7,703 करोड़ के आसपास। क्वार्टर ऑन क्वार्टर अगर बात की जाए तो 17% क्वार्टर ऑन क्वार्टर बढ़ा है, जो कि बहुत अच्छा है। 7,000 के आसपास था, अभी वो 7,700 आसपास हो गया है यहाँ पर। अब अगर देखें should you buy HDFC bank, कुछ और डिटेल बताएंगे इसके रिजल्ट के बारे में। तो एनपीए जो है, एनपीए 1% के आसपास है अभी, जो कि घट गया है ओवरऑल। और प्रोविजंस जो उन्होंने बैड लोन के लिए प्रोविजन रखा था वो करीब करीब 3,700 करोड़ के आसपास का था। तो फीस थोड़ी इनकी रिड्यूस हो रही है क्योंकि मॉरेटोरियम का इंपैक्ट था। अब पॉजिटिव जो है, definitely one of the largest private sector bank, अगर इंडिया में कोई ग्रोथ करेगा तो बैंकिंग सेक्टर सबसे पहले ग्रोथ करेगा, तो इसके चलते हुए बहुत अच्छा व्यू रहेगा आगे आने वाले समय में। अगर आप वीकली चार्ट पर देखें तो देखिए इसका लाइफ टाइम हाई जो है करीब 1300 के आसपास है और ऑलरेडी इसने 1239 के आसपास पहुंच गया है, जो एक अच्छे बैंक की पहचान होती है। देखिए यहां से गिरा था ये 1200 पे, 760 तक गया था और अभी 5 महीनों के अंदर इसने वापस अपनी रिकवरी पूरी कर ली है, जो कि एक बहुत बढ़िया साइन है कि स्ट्रॉन्ग लीडर जब भी टफ टाइम होता है वो आगे आकर उससे अच्छे से निपटते हैं। अब अगर इसकी हम आ, बात करें कि कितनी परसेंटेज डिलीवरी चल रही है, तो देखिए डिलीवरी वाइज वॉल्यूम करीब करीब 45% के आसपास है। तो इंट्राडे ट्रेड कम होती है इसमें, डिलीवरी ज़्यादा होती है। और ये रिजल्ट से पहले ही इसकी एक्सपेक्टेशन अच्छी थी, तो करीब 3% के आसपास ये ऊपर चढ़कर बंद हुआ है। यहाँ पर ओवरऑल मार्केट भी पॉजिटिव था, बैंकिंग सेक्टर काफ़ी अच्छे थे। तो अक्टूबर सीरीज बैंकिंग सेक्टर के लिए इन पर्टिकुलर बहुत अच्छी रही है। पिछले 15 दिनों में बहुत तेजी से बढ़ा है स्टॉक। देखेंगे यहाँ से 1000 से लेकर ये करीब करीब 1200 तक चढ़ गया है, जो कि एक बढ़िया साइन है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आने वाले समय में ये कुछ टाइम के लिए थोड़ा रिट्रेस कर रहा था, जो कि एक बड़ी कैंडल बनी थी, पर उसके बाद में एक कैंडल उसी के अंदर बनी है रेड कलर की, जो कि करीब फिर से वापस 1200 के आसपास लेवल पहुंच गया है। अब इसमें दो संभावनाएं बन सकती हैं दोस्तों। यहाँ पर अगर मार्केट थोड़ा सा मोमेंटम दिखाता है तो ये फिर से ऊपर जाने की कोशिश करेगा और हो सकता है 1230, 1240 के आसपास चला जाए। पर दूसरी संभावना ये बनती है, अगर किसी वजह से इसने इसका ये लेवल तोड़ा 1168 का, तो ये फिर नीचे जाने की कोशिश करेगा 1200। तो आपको थोड़ा सतर्क होने की जरूरत है। मंडे को पैटर्न जैसे पता लगेगा इसके बाद रिएक्शन के बाद में, तो आप पहले आधे घंटे डाइजेस्ट होने दीजिए इन्फॉर्मेशन, उसके बाद अकॉर्डिंगली आप उसकी ट्रेड कर सकते हैं। अगर यहाँ पर मैकडी के हिसाब से देखें तो बाय सिग्नल है और सुपर ट्रेंड के बेसिस पर भी बाय सिग्नल है अभी यहाँ पर।
एलिगेटर इंडिकेटर ये भी बाय सिग्नल दे रहा है। तो सारे के सारे इंडिकेटर अभी बाय की तरफ इशारा कर रहे हैं। यहाँ पर मार्केट कैप देखी जाए तो लार्ज कैप कंपनी है, एक्सट्रीमली लार्ज कैप कंपनी है, 678,000 करोड़ की कंपनी है, बहुत अच्छी है। कोविड का इंपैक्ट धीरे धीरे कम होता जाएगा, मॉरिटोरियम खत्म होता जाएगा। इनकी इस बार अभी भी अदर इनकम्स थोड़ी कम है और साथ साथ में कार्ड यूजेज अभी भी कम है, क्योंकि आपका पता होगा कि हम पार्शियल लॉकडाउन में थे, सिटीज में ज़्यादा लोग बाग बाहर नहीं जा रहे हैं और इनफैक्ट यूके और यूरोप में तो कोविड कोविड की वेव टू भी चल गई है, जिसकी वजह से हो सकता है थोड़ा अभी इम्पैक्ट ज़्यादा रहे और ये यूजेज इतनी ज़्यादा अभी ना बढ़े। लोग बाग कम पैसा खर्च कर रहे हैं, ये भी अभी समझने वाली बात है, क्योंकि ज़्यादा लोग बागों के पास जॉब भी नहीं है अभी। ऑनलाइन की बहुत अच्छी फैसिलिटी है, लॉग इन कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं लोन का। और इंटरेस्ट जो हमने बताया ये पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में बहुत अच्छा प्रॉफिट दिखाया है, 6,900 के कंपैरिजन 7,700 के आसपास, जो कि एक अच्छा व्यू है। तो फेस्टिव ट्री 2.2 स्टार्ट किया है उन्होंने, जो रिटेल सेगमेंट के लोअर एरिया में है, जो विलेज एरिया में है, वहाँ पर लोन देने की कोशिश करेंगे 2.12 लाख के आसपास, और स्पेशल डिस्काउंट देते हैं इन सारे प्रोडक्ट पे, जो कि बहुत अच्छा ग्रोथ की तरह से काम करेगा। तो कंपटीशन के हिसाब से देखा जाए तो one of the largest bank है, इतना बड़ा कोई कंपटीशन नहीं है। ICICI bank is the next competitor in this one, और जब इंडिया की ग्रोथ बढ़ेगी तो बैंकिंग सेक्टर की ग्रोथ तो बढ़ेगी बढ़ेगी। हम लोग दोस्तों पोर्टफोलियो मैनेजमेंट भी करते हैं और साथ में इंट्राडे ट्रेड की एडवाइस भी प्रोवाइड करते हैं। अगर आपको ये सर्विस चाहिए तो मेल ड्रॉप कर सकते हैं, we will have you the stock market learning as well. Promoter holding यहाँ पर करीब करीब आपकी 26% के आसपास है, एफआई की होल्डिंग 37% के आसपास है, डीआई की होल्डिंग 25% के आसपास है, जिसमें आपके म्यूचुअल फंड ने 14% के आसपास होल्डिंग किया हुआ है और अदर्स आप और हम जैसे लोग महज 10% की होल्डिंग है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो एक बार लाइक बटन दबाना, please consult your financial adviser. हमारे हिसाब से इसका लॉन्ग टर्म का टारगेट 28,500 का है आने वाले तीन साल के लिए। अब आपको बाइंग के लेवल जो हम बताएंगे, देखिए थोड़ा थोड़ा सा हम डिफरेंट स्ट्रेटजी देते हैं यहाँ पर, इसके हिसाब से आप देखिए जो हमने लग रहा है कि आपको इसका 1130 के आसपास का लेवल आपको मिल जाना चाहिए। तो आपको पहले entry direct current market price में मत कीजिए, कुछ टाइम वेट कीजिए, इलेवन, 1130 के लेवल पर आपको अगर मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। दूसरा लेवल जो होगा टेन, वन थाउजेंड सेवेंटी के आसपास, ये दोनों लेवल हमारे हिसाब से आपको मिल जाने चाहिए। लास्ट लेवल जो हमारी टीम रिसर्च टीम ने बताया है वो है करीब करीब 1010 के आसपास। ये तीन लेवल आपके पास होने चाहिए। अगर आपको तीस हजार रुपये इन्वेस्ट करने हैं, दस हजार करेंगे आप 1130 पर, अगले 10,000 करेंगे आप 1070 पर और लास्ट 10,000 करेंगे आप 1011 पर। तो इस तरह से अपने इन्वेस्टमेंट को डाइवर्सिफाई करके रखिए ताकि आपको लॉन्ग टर्म में इसका प्रॉफिट मिले 2850 के आसपास आने वाले तीन सालों के अंदर। अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आपके चॉइस के अकॉर्डिंगली ये चार वीडियो हमारे 1200 प्लस वीडियोस में से सेलेक्ट होके आए हैं, आपको जो अच्छा लगे देख सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।